कोरोना वायरस संक्रमण के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन ने अब अमेरिका, यूएई में भी दस्तक दे दी है। दोनों देशों में एक एक ओमिक्रॉन का केस मिला है। इसके साथ ही ऐसे देशों की संख्या बढ़ गई है जहां कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के केस मिले हैं। अब ऐसे कम से कम 25 देश हो गए हैं। इससे पहले WHO की ओर से बताया गया था कि कम से कम 23 देशों में ओमिक्रॉन फैल चुका है। WHO के इस बयान के बाद अमेरिका और यूएई में ओमिक्रॉन के मामले मिले हैं। अमेरिका के कैलिफोर्निया का एक शख्स वायरस के इस नए स्वरूप से संक्रमित पाया गया है। अमेरिका के शीर्ष संक्रमण रोग विशेषज्ञ डॉक्टर एंथनी फाउची ने व्हाइट हाउस में कहा कि अमेरिका में कोविड 19 के ओमिक्रॉन स्वरूप से संक्रमित होने का पहला मामला है। उन्होंने कहा कि संक्रमित व्यक्ति 22 नवंबर को दक्षिण अफ्रीका से लौटा था और उनतीस नवंबर को वो जांच में संक्रमित पाया गया था। फाउची ने कहा कि व्यक्ति का टीकाकरण हुआ है, लेकिन उसने टीके की बूस्टर खुराक नहीं ली है। शख्स में मामूली लक्षण भी बताए जा रहे हैं। तो अब तक कहां कहां ओमिक्रॉन के केसेस मिले हैं वो भी जान लेते हैं। बोत्सवाना में 19, दक्षिण अफ्रीका में 77, नाइजीरिया में 3, ब्रिटेन में 22, दक्षिण कोरिया में 5, ऑस्ट्रेलिया में 7, ऑस्ट्रिया में 1, बेल्जियम में 1, ब्राजील में 3, चेक गणराज्य में 1, फ्रांस में 1, जर्मनी में 9, हांगकांग में 4, इजराइल में 4, इटली में 9, जापान में 2, नीदरलैंड्स में 16, नॉर्वे में 2, स्पेन में 2, पुर्तगाल में 13, स्वीडन में 3, कनाडा में 6, डेनमार्क में 6 और अमेरिका में 1 और यूएई में भी एक मामला सामने आया है।